So welcome to ShuklaStudyPoint. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShuklaStudyPoint में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो के अंतर्गत बात करेंगे हम नई शिक्षा नीति के अनुसार जो बदला हुआ पाठ्यक्रम है उसके बारे में, अर्थात जो है न्यू सिलेबस उसके बारे में चर्चा करेंगे। इससे पहले आपके सिलेबस कुछ वीडियोज़ के अवेलेबल हों, जैसे पॉलिटिकल साइंस, जैसे सोशियोलॉजी हो गया आपका, अर्थात समाजशास्त्र, पॉलिटिकल साइंस को राजनीति विज्ञान कहते हैं, राजनीति शास्त्र के नाम से जानते हैं, तो उसका भी सिलेबस ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया है। और साथ ही साथ प्राचीन इतिहास का सिलेबस नहीं डिस्कस किया है, जल्द ही आपके सामने डिस्कस हो जाएगा। इसी प्रकार से आज का जो वीडियो होगा वो ओवरऑल हम किसके बारे में चर्चा करने वाले हैं, madhyakaalin itihas के सिलेबस के बारे में। ठीक इसी प्रकार से अन्य जो विषय वस्तु होंगी उनके भी सिलेबस आपके सामने आएंगे, तो उन सभी को भी देखने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करेंगे। ओके, सभी लोग फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और आज की वीडियो के अंतर्गत सिलेबस के साथ साथ ही आप बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानने ही भी वाले हैं। और ध्यान रखेंगे इसका मॉडल पेपर, madhyakaalin itihas का मॉडल पेपर भी जल्द ही आपके सामने देने का प्रयास रहेगा, ताकि दो वीडियो ये जो हो जाएंगे, एक तो मॉडल पेपर की और एक सिलेबस की। ये दो वीडियो अगर आप देख लेंगे, अगर आपने कुछ नहीं देखा, कुछ भी नहीं पढ़ा, तो इन दो वीडियो को देखने के बाद में, पढ़ने के बाद में आपके मन में लगभग और एक प्रकार से, मतलब आप कुछ भी नहीं पढ़ें तो भी आप इसके बारे में अधिक मात्रा में जान सकेंगे। और एग्जाम्स में जो है कोई भी प्रश्न पूछा जाएगा तो उसका सामना लगभग आप करने के लिए तैयार हो जाएंगे इसी दो वीडियो से मात्र। ओके, लगभग कुछ बातें आपके सामने होंगी, आप अगर आप कुछ थोड़ा सा टैलेंटेड हैं, बना करके लिख सकते हैं तो आसानी से लिख सकते हैं उसमें। ठीक, आइए प्रारंभ करते कक्षा को। madhyakaalin itihas अर्थात Medieval history के बारे में चर्चा करेंगे। जैसा कि आपको पता होगा, जब बी ए प्रथम वर्ष में आप या फिर प्रथम सेमेस्टर में प्रवेश लेते हो, तब आपको अगर History विषय वस्तु आपको चूज करनी होती तो History में दो History होती हैं, ये बात आप ध्यान से सुनिएगा। तो एक होती है प्राचीन History मतलब एंशंट History, और एक होती है क्या, madhyakaalin itihas मतलब कि जो है Medieval history. तो आप क्या लिए हो वो आप पे डिपेंड करता है। तो madhyakaalin itihas है तो आपको ये वाला सिलेबस देखना है, अगर आपका प्राचीन इतिहास है तो उसका सिलेबस जल्द ही आपको मैं दे दूंगा, ठीक है, जो नया सिलेबस है, तो आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए। हालांकि प्राचीन इतिहास का मॉडल पेपर हमने अपलोड कर दिया, उसको देख लीजिएगा। सोशियोलॉजी का मॉडल पेपर हो चुका है, हिंदी साहित्य का मॉडल पेपर सिलेबस दोनों हमने बता दिया, उसको भी देख लीजिएगा आप सभी लोग। लाइव क्लास ही हुई थी रात नौ बजे से, तो आज रात नौ बजे करके जो है लगभग बात की जाए दो मिनट हो चुके हैं और मैं आप लोगों के समक्ष लाइव प्रस्तुत हूँ madhyakaalin itihas के नए सिलेबस को लेकर के। और जो व्यक्ति कमेंट सेक्शन में बातचीत करते हैं वो बिल्कुल बातचीत ना करें, ओके, यह बात ध्यान रखेंगे। b.a 1st semester को लेकर के ये बातें बताई जा रही हैं और जल्दी से देख लें, जो है लगभग बहुत सारा चीज़ इसमें बदल चुका है और इसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। तो madhyakaalin itihas का ये नया सिलेबस होगा नई जो है शिक्षा नीति के अनुसार।
प्राचीन इतिहास का जो मॉडल पेपर हमने अपलोड किया है, मतलब जिसकी लाइव क्लास हुई थी, तो प्राचीन इतिहास एंशिएंट हिस्ट्री जो है इसका मॉडल पेपर का जो सिलेबस, मतलब मॉडल पेपर का जो थंबनेल लगा है कुछ इस प्रकार से लगा। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर चर्चा की गई है। अगर आपने नहीं देखा तो इसको देख लीजिएगा। अगर आपने B A first semester political science का मॉडल पेपर नहीं देखा, ऐसा थंबनेल है तो उसको देख लीजिएगा। ओके, इसी प्रकार से अगर आपने समाजशास्त्र का नहीं देखा तो मॉडल पेपर कुछ इस प्रकार से उसका थंबनेल होगा, इसको भी देख लीजिएगा आप सभी लोग। सोशियोलॉजी वालों ये सेमेस्टर वन का जो है ऐसा थंबनेल आपको मिलेगा, ये देख लीजिएगा ये, ये वाला वीडियो के। हिंदी का नहीं देखा तो हिंदी का कुछ इस प्रकार से आपको थंबनेल मिलेगा, इसको देख लीजिएगा। न्यू मॉडल पेपर हिंदी साहित्य का हिंदी काव्य बी ए फ़र्स्ट सेमेस्टर, तो इसको इसमें भी हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को बताया है, व्याख्या वगैरह कैसे होती है इसको भी बताया है, इसको देख लीजिएगा। इसके साथ ही साथ आप यहाँ पर देखेंगे समाजशास्त्र का फर्स्ट सेमेस्टर का कुछ ऐसा सिलेबस होगा जिसके बारे में सिलेबस हमने डिस्कस किया है। इसी के साथ साथ दर्शन शास्त्र का सिलेबस ये होगा, मतलब इस तरीके से आपके सामने मैं देने का प्रयास करूँगा। मनोविज्ञान का भी सिलेबस आपको देने का प्रयास, जियोग्राफी का सिलेबस ऑलरेडी ऐसे अपलोडेड है, ये थंबनेल होगा, देख लीजिएगा। ठीक, इकोनॉमिक्स का सिलेबस अभी नहीं दिया है, उसको जल्दी देने का प्रयास रहेगा। संस्कृत साहित्य का सिलेबस जल्दी मैं दे दूंगा आपको, ठीक है। और इसी प्रकार से इंग्लिश लिटरेचर का सिलेबस जल्दी देने वाला हूँ। मध्यकालीन इतिहास का आज आपका सिलेबस डिस्कस ही हो रहा है। इसी प्रकार से गृह विज्ञान का सिलेबस जल्दी डिस्कस कर दूंगा, ठीक है। और इसी के साथ ही साथ प्राचीन इतिहास का सिलेबस जो है मैं डिस्कस कर दूंगा, ठीक। पॉलिटिकल साइंस का हमने बता ही दिया, आपका समाजशास्त्र का बता ही दिया, ठीक। तो इसी प्रकार से जितने भी सब्जेक्ट होंगे सभी के मॉडल पेपर आपको देने का प्रयास किया जाएगा। ओके, चलिए प्रारंभ करते कक्षा को आज, और आज हम बात कर लेते हैं प्राचीन इतिहास के नए सिलेबस के बारे में। ओके, सॉरी प्राचीन बोल दिया, मध्यकालीन इतिहास की, हाँ मध्यकालीन इतिहास के सिलेबस के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो नवीनतम सिलेबस होगा, मैं बार बार ये चीज़ नहीं रट रहा हूँ। अब चलिए बात कर लेते हैं सिलेबस के बारे में। सिलेबस जब भी आप देखेंगे यहाँ पर देखिए, सबसे पहले बीए प्रथम वर्ष यहाँ पर लिखा हुआ है, और प्रथम वर्ष की अगर मैं बात करूँ तो बीए प्रथम वर्ष इतिहास, इतिहास का जो प्रथम सेमेस्टर है और इसके बारे में चर्चा करेंगे। प्रश्न पत्र का क्या नाम है? प्राचीन एवं पूर्व मध्यकालीन भारत। प्राचीन एवं पूर्व मध्यकालीन भारत जो है इस पेपर का नाम, मतलब पेपर का नाम है, फर्स्ट सेमेस्टर में आपको यही पढ़ना है। प्रारंभ से लेकर के 1206 ईस्वी तक के समयकाल को यहाँ पर आपको देखना है, ठीक। तो 1206 ईस्वी तक के इतिहास के बारे में यहाँ पर हमको पढ़ना प्रारंभ से, ठीक। यहाँ पर लिखा टिल जो है ट्वेल्व हंड्रेड सिक्स, ओके, तो one thousand two hundred six या फिर आप जो है ट्वेल्व सिक्स ए डी, ओके। यहाँ पर आप देखेंगे। और मैक्सिमम मार्क्स एम एम यहाँ पर लिखा है हंड्रेड, सौ नंबर का पेपर होगा। पेपर जो है यहाँ पर देखेंगे ancient and early medieval India, ये पेपर का नाम है एक प्रकार से, ancient and early medieval India मतलब प्राचीन एवं पूर्व मध्यकालीन भारत। तो ये हमको जो है पेपर का नाम है, इसी को पढ़ना है। अब आइए हम बात कर लेते हैं सिलेबस के बारे में कि सिलेबस में क्या क्या चीज़ें बताई गई हैं और कैसे कैसे बताई गई हैं, ठीक।
तो ये सिलेबस का एक प्रकार से अंग्रेजी में लिखा हुआ खाका है। ये अंग्रेजी में लिखा ज़रूर है, तो इसीलिए हमारे जो छात्र छात्राएँ इंग्लिश मीडियम से हैं उनके लिए भी इम्पोर्टेंट हो जाएगा यह लेक्चर, और हिंदी वालों के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही। मैं इसको हिंदी में कन्वर्ट करके आपको बताऊंगा, अंग्रेजी भी लिखी है तो अंग्रेजी में लिखा है और लेकिन हिंदी में बता दूंगा, तो हिंदी अंग्रेजी दोनों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ओके, तो ये प्रथम सेमेस्टर का जो सिलेबस 2022 की जो है अकॉर्डिंग ये है, और आगे चल आने वाली जो परीक्षाएँ होंगी 2023, 24, 25, इन सभी में भी यही सिलेबस लागू होगा लगभग। ठीक है, आगे देखेंगे सबसे पहला यूनिट, यूनिट आठ। तो ध्यान रखेंगे जो अब सेमेस्टर वाइज परीक्षा हुई, कॉमन सिलेबस लगभग सभी यूनिवर्सिटीज में यही सिलेबस चलेंगे। ठीक है, तो लगभग सभी यूनिवर्सिटीज़ के प्रथम सेमेस्टर में यही सिलेबस लगने वाले हैं जो मैं बताने जा रहा हूँ। ठीक, तो इस सिलेबस को आप लोग क्या करेंगे, अच्छे तरीके से नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक, सबसे पहले यहाँ पर लिखा यूनिट वन, और ध्यान रखेंगे जो सेमेस्टर का सिलेबस है, अब चाहे जो भी सब्जेक्ट का सिलेबस हो, लगभग आठ इकाइयों में सभी का सिलेबस बटा हुआ होता है हर सब्जेक्ट का। ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर का। तो पहली इकाई देखिए, पहली इकाई में देखेंगे introduction to ancient history. Introduction का मतलब क्या होता है भाई, परिचय, और परिचय किसका, प्राचीन इतिहास का। Introduction to ancient history, ancient माने होता है प्राचीन, हिस्ट्री माने होता है इतिहास। तो आप क्या लिखेंगे, प्राचीन भारत का मतलब प्राचीन इतिहास का परिचय। ओके, सबसे पहला मुद्दा, सबसे पहला चैप्टर। दूसरा क्या है, कल्चर एंड ट्रेडिशन। कल्चर माने क्या होता है, संस्कृति। कल्चर माने क्या होता है मेरे प्यारे दोस्तों, संस्कृति। ट्रेडिशन मतलब क्या होता है, परंपरा। ट्रेड ट्रेडिशन ट्रेडिशन मतलब क्या होता है, परंपरा। तो क्या कल्चर मतलब संस्कृति एवं परंपरा जो थी प्राचीन इतिहास की, उसके बारे में देखना है। उसके साथ ही साथ हमको क्या पढ़ना है, उसके साथ ही साथ यहाँ पर देखेंगे जो है historians of ancient India. Historians का मतलब क्या होता है, इतिहासविद, या जो इतिहास जो शास्त्री होते मतलब जो इतिहासविद होते हैं, इतिहासकार होते हैं, उन्हीं के बारे में। तो जो प्राचीन भारत के इतिहासविद हैं उनके बारे में हमको यहाँ पर पढ़ना है। ठीक, इसी के साथ ही साथ आप देखेंगे Indian knowledge system. Indian knowledge system, Indian माने होता है भारतीय, नॉलेज मतलब होता है ज्ञान, और सिस्टम माने होता है व्यवस्था। तो भारतीय ज्ञान व्यवस्था के बारे में हमको पढ़ना है यहाँ पर। ठीक, इसी के साथ ही साथ short brief history of pre historic age. Pre historic age मतलब होता है पूरा ऐतिहासिक युग या पूरा ऐतिहासिक काल। तो पूरा ऐतिहासिक काल का संक्षिप्त इतिहास हमको देखना, संक्षिप्त माने थोड़ा सा मतलब शॉर्टकट में देखना है। ठीक, यह बात ध्यान रखेंगे। तो सबसे पहली वीडियो यही होगी प्राचीन इतिहास के बारे में शुरुआत तरीके से। सबसे पहली एक प्रकार से चैप्टर के अंतर्गत हम प्राचीन इतिहास के परिचय के बारे में संक्षिप्त परिचय उसका देख लेंगे। अब प्राचीन भारत के इतिहासविद जो रहे हैं उनमें जैसे कौटिल्य हो गई, कौटिल्य का अर्थशास्त्र आप पढ़ेंगे तो जो है जो है उसमें अर्थशास्त्र में मौर्ययुगीन राजनीतिक, सांस्कृतिक और आर्थिक दशाओं का आप बढ़िया सा नॉलेज देख लेंगे। इसी प्रकार से विशाख दत्त हो गई, इन्होंने मुद्रा राक्षस नामक जो है नाटक की रचना करी है।
लगातार प्रश्न विशाखदत्त को लेकर के पहले एग्जाम से बनते रहे, ठीक है। और विशाखदत्त हो गए, इसमें भी मौर्यकालीन की घटना का वर्णन किया गया है। बाणभट्ट हो गए, हर्षचरित्र पुस्तक किसकी है? बाणभट्ट की है। सातवीं शताब्दी के इतिहास के बारे में लगभग यहीं से जो है जानकारी, जैसे कि हर <coughs> सॉरी हर्ष के जीवन की जो है जो उपलब्धियां हैं उन सभी के बारे में इस ग्रंथ से जानकारी बाणभट्ट के हर्षचरित से हमको मिलती है। मौर्य वंश के, शुंग वंश के, कण्व वंश के, इन सभी के बारे में जानकारी हमको बाणभट्ट से मिलती है। भास के द्वारा लिखा गया जो महाकाव्य है जो है एक प्रकार से कौन सा है, स्वप्नवासवदत्तम। तो जो है एक प्रकार से जो स्वप्नवासवदत्तम जो रचना है इनकी, ये छठी शताब्दी की है। और छठी शताब्दी में वत्सराज, उदयन, इन सभी के द्वारा जो है एक प्रकार से जो मगध राज हुए, इन सभी के जानकारी हमको मिल जाती है। पाणिनि का अष्टाध्यायी हुआ व्याकरण ग्रंथ है, लेकिन इसमें भी राजनीतिक घटना चक्रों के और जैसे सामाजिक हो गया, आर्थिक हो गया, धार्मिक हो गया, इन सभी के बारे में हमको जानकारी मिलती है। ठीक इसी प्रकार से आप देखेंगे पुराणों वगैरह में नदियों के बारे में जानकारी मिलेगी कि गंगा च यमुना च गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जलेस्मिन् सान्निधिं कुरु। सात नदियों के बारे में, सात पर्वतों के बारे में जानकारी हमको मिलती है। महेंद्र, मलय, सह, भुक्तिमान, यह जो है एक प्रकार से ऋक्ष, विंध्य और पर्यात्री, ये सब कौन है? ये सब सात जो है पर्वत है। तो पृथ्वी के सात, भारत की सात नदियों के बारे में, भारत मतलब भारत देश के बारे में आप देखेंगे, भारत देश के बारे में भारतवर्ष जो कहा जाता है उसमें जो है सात नदियाँ इंपॉर्टेंट है। कौन? गंगा च यमुना च गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जले समनिम सानिध्यम कुरु सर्वे समुद्रा सरतस्य तीर्थानि जलदा नदा आयंतु मम संन्या दुर्क्षयकारका। जब हम हम लोग कलश आराधना करवाते हैं तो लगभग जो है यही मंत्र जो है बोलना पड़ता है वहाँ पर कि कलशस्य मुखे विष्णु कंठे रुद्रः समाश्रितः मूले तो स्थितो ब्रह्मा मध्ये मातुगुणा स्मृता कुक्षौर तो सागरा सर्वे सप्तदीपा वसुंधरा ऋग्वेदो अथ यजुर्वेदः सामवेदो अथर्वणा अंगैश्च सहिता सर्वे कलशम तो समाश्रिता अत्र गायत्री सावित्री शांति पुष्टि करी तथा आयांतु मम संन्यार दुर्क्षयकारका। अब इसके बाद में आता है गंगे च यमुने चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जलेस्मिन् सानिध्यं कुरु। इन सभी की जानकारी हमको पुराणों से मिलती है, ठीक है, इन सभी से वेदों से मिलती है। सात पर्वतों के बारे में हमने आपको बता ही दिया। सात नगरों के बारे में भी जो है वहाँ पर वर्णन मिलता है। अयोध्या, मथुरा, हरिद्वार, काशी, कांची, अवंतिका और द्वारिका, ये सात जो है नगरी हैं जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो इस प्रकार से पवित्र चीज़ें मानी जाती है। और इस देश में जैसे कि आप देखेंगे बड़े धर्मों का विकास भी देखेंगे, वैष्णव, शैव, शाक्त, बौद्ध, जैन, इन सभी धर्मों का विकास कहाँ पर हुआ? भारत में ही हुआ है। वर्ण व्यवस्था हो तो इसमें जैसे वर्ण व्यवस्था में ब्राह्मणवस्य मुखामासीत बाहुराजन्यः कर्ता उरुतदस्य वैश्या पादाभ्याम शूद्रो जाता, ये सब कहाँ की उत्पत्ति है? ये सब भारत की ही उत्पत्ति है, भारतीय देश की उत्पत्ति है, भारत में ही इन सभी चीज़ों की उत्पत्ति हुई है। तो जो है इन सभी के बारे में हमको जानकारी मिलती है। तो प्राचीन इतिहास के बारे में जब प्राचीन हम पढ़ेंगे तो प्राचीन इतिहास के बारे में जानकारी ग्रहण करेंगे। ओके, इसी प्रकार से बाल वाल्मीकि का रामायण हुआ। वाल्मीकि रामायण एक प्रकार से एक धार्मिक ग्रंथ है, लेकिन धार्मिक ग्रंथ होने के साथ साथ उस समय जब वाल्मीकि जी ने लिखा था उस समय के तत्कालिक सम, जो सामाजिक, राजनीतिक ये सब जो स्थितियां हैं इन सभी पर भी प्रकाश अच्छे तरीके से इन्होंने डाला वाल्मीकि जी ने। महर्षि वेदव्यास की अगर मैं बात करूँ, ये भी एक प्रकार से प्राचीन काल के जो इतिहासविद रहे हैं, जो हमने आपको बताया नहीं था कि हिस्टोरियंस ऑफ एंशंट इंडिया, ये जो चैप्टर है इसके तहत आप देखेंगे व्यास जी के बारे में पढ़ेंगे। व्यास जी ने महाभारत की रचना करी, उसमें कौरव पांडवों के बीच जो युद्ध का वर्णन किया गया है, इसमें तत्कालीन जो राजा रहे हैं व्यास जी के समय के, उनके उनके राजाओं के सामाजिक, राजनीतिक इन सभी जीवन पर प्रभाव मिलेगा, जानकारी मिलेगी। बृहस्पति जी, बृहस्पति ने अर्थशास्त्र की रचना भी करी है। बृहस्पति की अर्थशास्त्र इन्होंने भी लिखा है और जो है कौटिल्य ने भी लिखा अर्थशास्त्र, मतलब जो है चाणक्य ने। ठीक, तो बृहस्पति ने अर्थशास्त्र की रचना करी कब? 900 से 1000 ईसा पूर्व के लगभग की थी। इसमें भी राजकीय कर्तव्यों का सुंदर वर्णन आप देखेंगे। और बृहस्पति के जो अर्थशास्त्र इसमें जो है वाक्यपति, शूद्रक, परिमल, कल्हण, बिल्हण, कुमारपाल, इन सभी राजाओं के बारे में जानकारी हमको मिलेगी। काम जो है एक प्रकार से कामंदक हो गई। कामंदक जो एक प्रकार से कामंदक एक व्यक्ति है, इन्होंने नीति शास्त्र लिखा था। उस नीति शास्त्र नीति शास्त्र कब लिखा था? 700 से 800 ईस्वी के लगभग में लिखा था। और उसी समय जो है जो है इसमें कौटिल्य के अनेक सिद्धांत भी जो है कामंदक ने उसमें अपने जो है उसमें रखा है। तो कहीं ना कहीं पे इसमें इससे भी हमको जानकारी मिलती है। अश्वघोष से जो है बुद्ध चरित्र उन्होंने लिखा था, उससे भी हमको जानकारी मिलती है, महात्मा बुद्ध के बारे में जानकारी मिलती है। कालिदास ने एक प्रकार से आप देखेंगे तो कई प्रकार की रचनाएं लिखी। कालिदास अभिज्ञान शकुंतलम हो, चाहे मालविकाग्निमित्रम हो, ठीक। गार्गी के द्वारा लिखा गया ग्रंथ आप देखेंगे, गार्गी संहिता नामक ग्रंथ है, उसमें शुंग काल के और यवन आक्रमण जो हुआ है इसके बारे में जानकारी मिलेगी। पतंजलि तो हमने बता दिया, महाभाष्य, तो कई तमाम सारी चीज़ों के बारे में हमको जानकारी मिलती है। ओके, तो इसी प्रकार से कई जानकारी हमको यहाँ से मिलेगी। तो हमको इकाई वन से ये सब चीज़ों के बारे में पढ़ना है कि जो है तमाम सारे जैसे प्रागैतिहासिक क्या होता है, प्री हिस्ट्री जिसको कहते हैं, इंडिया नाम किसकी देन है, तो इंडिया किसने दिया था, यू यूनानियों ने इंडिया जो है नाम दिया था। वल्लभी विश्वविद्यालय जो एक प्रकार से यह काठियावाड़ में था। तक्षशिला में एक प्रकार से जो है पारिवारिक प्रणाली के आधार पर शिक्षा वगैरह दी जाती थी। कई प्रकार की जानकारी जो है हमको यहाँ पर मिलेगी। और साथ ही साथ जो है कई प्रकार की जानकारी हम देखेंगे कि जो है वैदिक कालीन शिक्षा में गुरु के प्रति शिष्य के तमाम सारे कर्तव्य होते थे। जब मैं बढ़ाऊंगा अध्यापक शिष्य मतलब अध्यापक और शिष्य का क्या एक प्रकार से रिलेशनशिप परंपरा क्या होती थी, तमाम सारी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पर पढ़ने का प्रयास करेंगे। उसके बाद में हम यूनिट टू में प्रवेश करेंगे। यूनिट टू में देखेंगे इसी प्रकार से हम इकाई दो में प्रवेश करते हैं। इकाई दो में क्या है? Indus valley civilization. Indus valley civilization क्या होता है? सिंधु घाटी सभ्यता। इंडस माने होता है सिंधु, घाटी माने होता है क्या? वैली माने होता है घाटी, वैली माने क्या होता है? घाटी। सिविलाइजेशन माने होता है सभ्यता। तो सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पढ़ेंगे हम, ठीक। उसके बाद में क्या है? वैदिक and later वैदिक पीरियड। लेटर माने होता है बाद में। एक तो वैदिक पीरियड और एक क्या होता है? वैदिक, तो वैदिक काल या वैदिक युग। और दूसरा क्या है? जो है प्री वैदिक, मतलब प्री वैदिक नहीं है, जो है लेटर वैदिक है। लेटर, लेटर माने होता है बाद में, वैदिक मतलब वैदिक पीरियड माने होता है काल या युग। तो जो है उत्तर वैदिक काल। तो एक वैदिक काल हम पढ़ेंगे और उत्तर वैदिक काल पढ़ेंगे, ठीक। सिंधु सभ्यता में आप देखेंगे सिंधु सभ्यता की खोज जो एक प्रकार से मनोरंजनात्मक कहानी के रूप में हमारे सामने आती है। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में भारत सरकार कराची और लाहौर के बीच में रेलवे लाइन का जब निर्माण कर रही थी, इसी के लिए बहुत जो है एक प्रकार से अधिक ही जो है ईंटों की आवश्यकता पड़ती है, मतलब पड़ी, और इसी की पूर्ति के लिए समीपवर्ती जो कुछ खंडहर थे उन्हीं से ईंटों को निकलवाना प्रारंभ कर दिया गया। और जब इन खंडहरों से जो है ईंट निकलवाना प्रारंभ कर दिया गया तो यहीं से हड़प्पा नामक स्थान का एक प्रकार से खंडहर हमको प्राप्त हुआ। और उस समय जो है एक प्रकार से बात की जाए तो किसी को यह आभास भी नहीं था कि ये ईंटें कितनी जो है एक प्रकार से उत्कृष्ट सभ्यता के प्रतीक है। इसी प्रकार से कई प्रकार की चीज़ें हुई और जो है इस सभ्यता को अगर बात की जाए प्रकाश में लाने का जो सब प्रथम श्रेय जाता है जनरल कनिंघम को जाता है। उन्होंने ही तत्कालीन भारत में पुरातत्व विभाग के निदेशक उस समय रहे थे और उन्होंने ही इसका खोज करवाया। लेकिन बाद में उन्नीस सौ बीस ईस्वी के आसपास आप देखेंगे तो राय बहादुर जो है और उसके साथ राय बहादुर के साथ ही साथ दयाराम साहनी और माधव स्वरूप वत्स, इन सभी ने उत्खनन करके और सर्वेक्षण किया और स्पष्ट किया कि यहाँ पर एक उच्च कोटि की सभ्यता थी जिसे मोहनजोदाड़ो, मतलब एक प्रकार जिसके केंद्र में मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा और जो है बिलेचिस्तान ये सब जो है रहे होंगे। इन और 1922 ईस्वी में आकर के राखालदास बनर्जी ने विधिवत रूप से यहाँ पर खुदाई किया, उत्खनन किया और इसके परिणाम स्वरूप यहाँ पर हड़प्पा संस्कृति एक विस्तृत भूभाग में फैली हुई थी, इस बात का पता उन्होंने लगाया। 1925 ईस्वी में मैके ने चन्हूदड़ो में उत्खनन करवाया और इसी प्रकार से और विद्वान आते गए, जैसे R D Banerjee, Wheeler, Marshall, N G Majumdar, S Piggott, ये सब लोगों ने जो है अपने अपने हिसाब से बताया, ठीक। इसका विस्तार वगैरह तमाम सारी चीज़ें हैं। सिंधु सभ्यता के बारे में कई बातें कही जाती हैं और इसके बारे में मुख्य रूप से हमको पूरी जानकारियाँ नहीं प्राप्त होती है, लेकिन फिर भी इसकी सामाजिक दशा को हमको पढ़ना है, सामाजिक संगठन पढ़ना है, यहाँ का लोग भोजन कैसे करते थे इसके बारे में। भोजन में वैसे बात की जाए खाद्य सामग्री जो है मोहनजोदाड़ो में जो अन्न मिले हैं उनके आधार पर हम कह सकते हैं यहाँ पर जो है गेहूँ, चावल, जौ, दूध, राई और एक, एक प्रकार से खजूर, तिल, तरबूज, इन सभी का प्रयोग जो है होता था। खजूर, नारियल, अनार और नींबू की आकृतियों का चित्र जो है वहाँ पर मिट्टी के जो बर्तन होते हैं उनको मृदभांड कहा जाता है, उन्हीं मृदभांडों पर मिले हैं। कुछ तस्करी जो है तस्तरियाँ भी वहाँ से हमको प्राप्त हुई हैं। हड़प्पा में देखेंगे तो हड़प्पा से आभूषण भी मिले हैं। हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो के लोग भोजन में जो है सुअर, गाय, भैंस, घड़ियाल, बैल, भेड़, घोंघा, बकरी, कछुआ, हिरण, मुर्गे, मछली, इन सभी के मांस का प्रयोग करते थे। और मांसाहार तभी से चला। मांसाहार का मतलब क्या है? जब लोगों को भोजन मतलब जब जो है अनाज वगैरह जब कम पड़ता था या अनाज की उत्पत्ति उतना अधिक मात्रा में नहीं होती थी, जब अनाज नहीं होता था इसीलिए मांसाहार लोग करते थे, मतलब चूँकि अनाज था नहीं। और अब आज आज लो जो है लोग मांसाहार को जो है एक प्रकार से क्या समझ रहे हैं, एक प्रकार से ये क्या है, हमारी संस्कृति है। मांसाहार कोई संस्कृति नहीं, मांसाहार एकदम से आप समझिए, मांस कभी भी आपके लिए अच्छा नहीं हो सकता, ये मैं बता रहा हूँ दावे के साथ साथ, ठीक है। हालांकि अपनी अपनी मर्जी जो जिसका सौंदर्य और जो है एक प्रकार से श्रृंगार के भी सामान वहाँ से हमको मिले हैं, नर्तकी की मूर्ति भी मिली, कई प्रकार की आर्थिक दशाओं में आप देखेंगे कृषि होता था वहाँ पर, पशुपालन होती थी, उद्योग धंधे होंगे, वाणिज्य व्यापार के बारे में हम जानेंगे, इन सभी के बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है, विस्तार से पढ़ेंगे। सिंधु निवासियों में जो है धार्मिक जीवन उनका कैसा था, धर्म का स्वरूप वहाँ पर आप अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर जो है हड़प्पा सभ्यता जो थे वहाँ बहुदेववादी जो है धर्म यहाँ पर रहता था। सिंधु सभ्यता के लोग यहाँ पर प्रकृति को लोग पूजते थे, शिव भगवान के भी उपासक थे और एक प्रकार से सर्जन शक्ति के रूप में उन्होंने पुरुष देवता एवं मातृ देवी के धर्म का विकास जो है आगे किया था उन्हीं के साथ साथ। और आगे चल कर के हिंदू धर्म में पुरुष और प्रकृति, शिव और पार्वती की कल्पना का आधार यही द्वंद्वात्मक धर्म बन बन जाता है। शिव को शिव की उपासना लोग यहाँ पर किया करते थे और भी कई प्रकार के देवी देवताओं को पूजा करते थे ये लोग, ठीक। मूर्ति कला भी यहाँ के लोगों को पता थी, लिंग पूजा करते थे, मातृ देवी की उपासना करते थे, पशु पूजा करते थे, योनि पूजा करते थे ये लोग, ठीक है, जो कि प्रजनन शक्ति के प्रतीक होती थी। और इसी प्रकार से वृक्ष पूजा करते थे, प्रतीक उपासना, धार्मिक विश्वास और प्रथाएं भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर देखेंगे। और सिंधु निवासियों की कलाकृति की अगर बात की, धातु कला भी थी, मुद्रा कला भी थी, बर्तन बनाने की कला मतलब मृतभांड की कला थी, मूर्ति कला भी ये लोग जानते थे, सिलखड़ी की मूर्तियाँ बनाना वगैरह हुआ, ये सब जानते थे, कांसे की मूर्ति हुआ और जो एक प्रकार से मिट्टियों की मूर्ति हुई, कोई प्रकार की। और नगर योजना और स्थापत्य कला में तो एक प्रकार से बात की जाए सड़कें, नलियाँ और भवन, स्नानागृह, शौचालय, ये सब आप बड़े मतलब स्तर पर देख सकते हैं, ठीक। सामाजिक संरचना में बात की जाए तो आप, आपको पता है इसमें जो है वर्ण व्यवस्था थी उस समय। ब्राह्मण वस्य मुखामासीत बाहुराजान्यः कर्ता उरु तदस्य दवस्याः पादाभ्याम शूद्रो जायता। ये आप देख सकते हैं। परिवार भी ठीक ठाक था, आश्रम व्यवस्था थी उस समय, वर्ण भूषण श्रृंगार ये सब होता था, खाद्य पेय पदार्थ, आमोद प्रमोद, सारे प्रकार की चीज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक।
इस प्रकार से ऋग्वैदिक वगैरह काल में भी ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। ऋग्वैदिक काल जब हम पढ़ेंगे तो वैदिक काल पढ़ेंगे तो वैदिक काल में ऋग्वैदिक धर्म और दर्शन पढ़ेंगे। देवताओं का वर्गीकरण कैसे किया जाता था, किस प्रकार से देवताओं को विश्वास लोग करते थे, एक ईश्वरवाद क्या है, बौद्धिक चिंतन क्या है, ब्राह्मण और कर्मकांड क्या है, उत्तर वैदिक युगीन धर्म और दर्शन क्या थे, इन सभी के बारे में हम जानकारी ग्रहण करेंगे और विस्तार से आपको समझाएंगे। बड़ा अच्छा लगेगा जब आप यह पढ़ेंगे। उस समय विवाह कैसा होता था, उन सभी के बारे में हम विस्तार से आपको जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है, बताने का प्रयास करेंगे। आगे समझते हैं इकाई तीन। इकाई तीन क्या है भाई? इकाई तीन आप लोग देखिए फटाफट से। इकाई तीन, इकाई तीन के बारे में हमको अध्ययन करना है पहले। इकाई तीन क्या क्या पढ़ना पड़ेगा हमको। इकाई तीन देखिए, Rise of Magadh empire. Magadh माने क्या होता है? मगध। एम्पायर माने होता है साम्राज्य, और राइज मतलब क्या होता है? उदय। आप माने का की के, तो मगध साम्राज्य का उदय। हिंदी वालों क्या पहला क्या है भाई? तो इकाई तीन में हम क्या मगध साम्राज्य के उदय के बारे में पढ़ेंगे। लिख लीजिए राइज ऑफ मगध एम्पायर मतलब मगध साम्राज्य का उदय। मगध साम्राज्य में आप देखेंगे मगध साम्राज्य का कैसे उदय हुआ, उसके कई कारण हो सकते हैं, ठीक है। मगध साम्राज्य का जो उदय हुआ उसके कारण पूछेगा एग्जाम से प्रश्न कि मगध साम्राज्य के उत्कर्ष के क्या कारण थे, या मगध साम्राज्य के उत्कर्ष के कारणों की विवेचना कीजिए, ऐसे प्रश्न पूछेगा। तो आप उसमें भौगोलिक कारण हो गया, और इसी के साथ साथ मगधवासियों का मनोबल एवं चरित्र, ये सब कारण हुई, और साथ ही साथ आर्य अनार्य संस्कृतियों का समन्वय हुआ, कुशल मंत्रियों एवं योग्य शासकों की परंपरा रही। ये तमाम सारी चीज़ें आप यहाँ पर देखने का प्रयास करेंगे, ठीक है। और, और भी तमाम सारे आर्थिक कारक हुए, राजनीतिक कारक, सामाजिक कारक, इन सभी के बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक। मौर्य वंश के बारे में जानेंगे कि प्रजा सुखे सखम राज्ञा प्रजानाम चाहिते हितम नात प्रियम हितम राज्ञा प्रजानाम तो प्रियम हितम, ठीक। ये मौर्य वंश के बारे में जो है एक प्रकार से वहाँ पर बताया जाता है। कौटिल्य ने कहा है इस बात को कि प्रजा के सुख में ही राजा का सुख है, प्रजा सुखे सुखम राज्ञा। क्या कहा है कौटिल्य? कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में कहा कि प्रजा के सुख में ही राजा का सुख है, प्रजा सुखे सुखम राज्ञा प्रजानाम चाहिते सुखम, मतलब प्रजा का हित राजा का ही हित होता है। और आगे कहा कि नात प्रियम हितम राज्ञा, जो अपने को प्रिय है उसमें राजा का हित नहीं है। क्या कहा? नात प्रियम हितम राज्ञा प्रजानाम तो प्रियम हितम, किंतु प्रिय प्रजा को जो प्रिय है उसी में राजा का हित है। राजा को जो प्रिय है उसमें प्रजा का हित नहीं है, लेकिन जो प्रजा को प्रिय है उसमें राजा का हित है। ना प्रियतम हितम राज्ञा प्रजानाम तो प्रियम हितम। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें हैं, अब इसको हम चर्चा कर लेंगे किसी दिन। आगे बढ़ते हैं, अगला क्या है? राइज ऑफ मगध एम्पायर, इसको देखेंगे। उसके बाद में एंड क्या है? मौर्य डायनेस्टी। मौर्य डायनेस्टी का मतलब क्या होता है? जो है एक प्रकार से मौर्य राजवंश। डायनेस्टी मतलब क्या होता है? राजवंश। ओके, ध्यान रखेंगे। एम्पायर माने क्या होता है? साम्राज्य। तो एम्पायर अलग चीज़ है, एम्पायर माने का तो होता है साम्राज्य, और डायनेस्टी मतलब होता है वंश या फिर राजवंश, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
तो मौर्य राजवंश के बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है। मौर्य राजवंश में जैसे मौर्य राजवंश यहाँ पर देखेंगे क्या, मौर्य डायनेस्टी, यहाँ पर देखेंगे लिखा क्या है, चंद्रगुप्ता, बिंदुसार एंड अशोक। और बिंदुसार क्या, चंद्रगुप्त, ये सब मौर्य वंश, चंद्रगुप्त मौर्य वंश के ही हैं। बिंदुसार के बारे में हम पढ़ेंगे और तथा अशोक महान, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, and the great, and Ashok the great, मतलब जो है अशोक महान के बारे में हमको पढ़ना है। उसके बाद में क्या, कौटिल्य के बारे में पढ़ना है, चूँकि कौटिल्य ने ही चंद्रगुप्त मौर्य को ही राजा मतलब बनाया था, ठीक। और उसके बाद में कौटिल्य एवं उसका अर्थशास्त्र, मतलब कौटिल्य और कौटिल्य के अर्थशास्त्र, हिज अर्थशास्त्र, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, हिज अर्थशास्त्र। तो कौटिल्य और उनके अर्थशास्त्र के बारे में भी हम जानकारी ग्रहण करेंगे ग्रहण करेंगे। तो इसमें देखिए कितने अच्छे तरीके से कौटिल्य के बारे में, मतलब आपको चाणक्य के बारे में हमने आपको पहले बताया था कि चाणक्य को सिलेबस में संकलित किया गया नए पाठ्यक्रम में। तो देखिए चाणक्य और उनके जो है कौटिल्य चाणक्य वह जो है उसको भी संकलित कर लिया गया। अब इसमें आप देखेंगे कई प्रकार की चीज़ें होती है। मौर्य वंश के बारे में आप देखेंगे, कौटिल्य और चाणक्य के बारे में हम पढ़ेंगे, क्या थे चाणक्य, कैसे थे, इनका अर्थशास्त्र क्या है। चाणक्य के अर्थशास्त्र की बात की जाए तो बड़ी ही उसके बारे में बड़ी लंबी जानकारी है, उसको किसी दिन हम चर्चा कर लेंगे, विस्तार से आपको बता देंगे। अशोक ने कलिंग कर जो है आक्रमण क्यों किया था, इसके भी कारण को हम बताएंगे यहाँ पर आपको। साथ ही साथ जो है अशोक के धम्म से आप क्या समझते हैं, ऐसा प्रश्न एग्जाम से बनता है। धम्म का क्या मतलब था उसको भी आपको बताने का प्रयास करेंगे, ठीक है। वैसे धम्म का मतलब जो था उनके जो है अशोक स्थानांतरण पर जो है एक प्रकार से जो धम्म होता है उसको धर्म, धम्म को माने धर्म, ठीक है, आप ये समझिए। उसमें उन्होंने पांच बातें बताई थी। पहला क्या, आपासिनबे, दूसरा क्या, बहु कथाने, तीसरा क्या, दया, चौथा क्या, सचे, और पांचवा क्या, सोचे। आपासिनबे मतलब होता है पाप से बचना या अल्प पाप करना, थोड़ा सा पाप करे। बहु कथाने मतलब होता है बहुत कल्याण से कार्य करना या बहुत का कल्याण करना, ये होता है बहुकथाने। दया करो मतलब कि क्या, उदार भावना, दूसरों के दुख में काम आना, ये सब क्या हो गया, दया हो गई। सच्चे मतलब क्या होता है, सत्यानुसरण करो, सत्य व्यवहार करो, छल कपट रहित रहो, इससे छल कपट रहित व्यवहार करो। और पांचवा क्या इन्होंने ज्ञान दिया, सोचवे। सोचे मतलब क्या होता है, शुद्धता, शारीरिक मानसिक दोनों तरीके की जो शुद्धि होती है उसी को कहते हैं। ठीक इस प्रकार से है। बौद्ध ग्रंथ के बारे में पढ़ेंगे, मतलब अशोक महान के बारे में हम जानकारी ग्रहण करेंगे, ठीक है। ये रहा है जो है इसकी इनके बारे में जानकारी जो कि हमने आपके सामने प्रस्तुत कर दी, ठीक है। आगे हम बात करें किसके बारे में भाई, वैसे जो है कौटिल्य के अर्थशास्त्र के बारे में भी आप जानकारी ग्रहण करेंगे। कौटिल्य जो थे वो चंद्रगुप्त के कौन थे, गुरु थे और महामंत्री भी थे। उन्होंने अर्थशास्त्र की रचना करी थी। यह ग्रंथ मौर्य काल के इतिहास की संपूर्ण जानकारी का प्रमुख स्रोत भी रहा है। यह पंद्रह जो है अधिकरणों में जो है बटा हुआ है। कौन, जो अर्थशास्त्र जो है कौटिल्य का, और इसमें कुल मिलाकर के इकतालीस अध्याय हैं। किसमें, अर्थशास्त्र में, जो कि कौटिल्य मतलब चाणक्य ने लिखा है। और इनके अध्यायों में राजनीति, प्रशासन, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, सैन्य व्यवस्था एवं कूटनीति संबंधी बड़ी जानकारी हमको मिलती है।
ठीक, अर्थशास्त्र की सहायता से मौर्य काल की शासन व्यवस्था, कानून व्यवस्था, न्याय व्यवस्था, आर्थिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक स्थिति के बारे में हमको प्रमाणिक रूप से जानकारी मिल जाती है। इसमें हम चंद्रगुप्त के केंद्रीय शासन के बारे में, प्रांतीय शासन के बारे में, स्थानीय शासन के बारे में, मंत्री परिषद के बारे में, प्रशासनिक विभागों के बारे में, राजस्व व्यवस्था के बारे में, गुप्तचर व्यवस्था के बारे में, न्याय व्यवस्था के बारे में, दंड व्यवस्था के बारे में, वर्णाश्रम व्यवस्था के बारे में, दास प्रथा के बारे में, विवाह प्रणालियों के बारे में, इन सभी के बारे में विधिवत रूप से जानकारी हमको कौटिल्य के अर्थशास्त्र ही प्राप्त हो जाती है। इसलिए कौटिल्य का अर्थशास्त्र मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाता है पढ़ना। ठीक, आगे बढ़ते चौथी इकाई में प्रवेश करते हैं। अब चौथी इकाई में क्या है इसको भी देख लेते हैं। तो यहीं पर आपकी इकाई तीन समाप्त हो जाएगी। चौथी इकाई हम पहुंचेंगे तो यहाँ पर क्या पढ़ेंगे, चूँकि मौर्य वंश के बाद में आप देखेंगे गुप्ता डायनेस्टी आएगी, तो गुप्त राजवंश के बारे में पढ़ेंगे। डायनेस्टी मतलब क्या होता है, राजवंश। तो गुप्ता डायनेस्टी के बारे में पढ़ेंगे, मतलब कि गुप्त राजवंश के बारे में। आप गुप्त राजवंश के बारे में क्या पढ़ेंगे, आप पहले चंद्रगुप्त के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में, चंद्रगुप्त। तो चंद्रगुप्त के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद में ये चंद्रगुप्त दूसरे हैं, ओके, तो वो चंद्रगुप्त दूसरे थे। ये चंद्रगुप्त जो हैं ये मौर्य वंश के चंद्रगुप्त हैं। उसके बाद में दूसरे चंद्रगुप्त आएंगे, चंद्रगुप्त द्वितीय बोल सकते हैं इनको। तो चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में यहाँ पर पढ़ेंगे, मतलब कि जो गुप्त वंश के चंद्रगुप्त हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो चंद्रगुप्त के बारे में पढ़ेंगे और उनके उनके बाद में हम समुद्रगुप्त के बारे में पढ़ेंगे। समुद्रगुप्त के बाद में किसके बारे में पढ़ेंगे हम, समुद्रगुप्त के बाद में विक्रमादित्य के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में, समुद्रगुप्त के बारे में किसके बारे में पढ़ेंगे, चंद्रगुप्त। चंद्रगुप्त का मतलब क्या होता है, चंद्रगुप्त या फिर चंद्रगुप्त हमने बता दिया ना। समुद्रगुप्त सबसे पहले कौन है यहाँ पर, शुरुआत में हमने क्या बताया आपको, एक चंद्रगुप्त शुरुआत में हमने आपको बताया, ये यहाँ पर देखिएगा और लिखा भी वही, एक मिनट रुकिएगा, अभी कंफ्यूज मत होइएगा आप सभी लोग। गुप्ता डायनेस्टी में सबसे पहले हम किसके बारे में पढ़ेंगे, चंद्रगुप्त के बारे में पढ़ेंगे। ये केवल चंद्रगुप्त हैं, ठीक है, ये द्वितीय हैं। और इसके बाद में हम समुद्रगुप्त के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद में चंद्रगुप्त तृतीय के बारे में, जिन जिनको विक्रमादित्य जो है ना, उनका नाम भी चंद्रगुप्त था। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के बारे में पढ़ेंगे। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य मतलब कि चंद्रगुप्त तृतीय, चंद्रगुप्त तृतीय और विक्रमादित्य मतलब एक ही, ठीक, तो इनके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद में गोल्डन ईरा ऑफ एंसेंट मतलब इंडिया, तो जो गुप्त वंश है ना, गुप्ता डायनेस्टी, गुप्ता राजवंश जो है वो भारत का स्वर्णयुग है, मतलब प्राचीन भारत का स्वर्णयुग, मतलब इतिहास का, पूरे के पूरे इतिहास का स्वर्णयुग है, तो उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। अब चंद्रगुप्त प्रथम जो है, मतलब जो चंद्रगुप्त मान ले, चंद्रगुप्त जो प्रथम यहाँ पर हैं आपके, उनके बारे में हम जानने का प्रयास करें। गुप्ता डायनेस्टी में चंद्रगुप्त के बारे में जो है, और इससे चंद्रगुप्त प्रथम, इनको मतलब गुप्ता डायनेस्टी का चंद्रगुप्त प्रथम जो है उनके बारे में पढ़ेंगे। जो है कि इसमें जो ऐसे कि जो है इनके समय के वंश के बारे में जानकारी हमको कई प्रकार से मिलती है। जैसे महाराज श्री गुप्त हो गए, महाराज घटोत्कच हो गए, इन सभी के बारे में चंद्रगुप्त प्रथम जो थे महाधिराज उनको कहा जाता था। तो कई बातें हैं, इन सभी के बारे में हम इनको जानने का प्रयास करेंगे, इनके बारे में आपको विस्तार से समझाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। जब चैप्टर वाइज वीडियो प्रोवाइड करवाएंगे तो हम इसमें विस्तार से चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के बारे में भी चर्चा करेंगे, उनके बारे में विस्तार से आपको बताने का प्रयास करेंगे। गुप्तों के जो है एक प्रकार से आदि राजा कौन थे, कहाँ था, कई प्रकार से प्रश्न पूछा था। पुराणों में इनके गुप्ता के बारे में बताया गया है। गुप्तों के बारे में पुराणों में एक बात कही गई है, क्या कहा गया है? वायु पुराण में कहा गया है, क्या कहा गया है कि अनुगंगा प्रयागम चा साकेतम मगधस्तथा एतान जनपदान सर्वान भोगच्छति गुप्तवंशजः। ये वायु पुराण में बताया गया है। ब्रह्मांड पुराण में भी गुप्तों का और नागों का के बाद जो है वर्णन किया गया है। तो आप ये समझ सकते हैं। गुप्त लिच्छवी संबंध का मूल्यांकन हुआ, इन सभी के बारे में हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। चंद्रगुप्त द्वितीय की जो शक विजय हुई थी इसके बारे में जो है रुद्रदेव कौन थे, मतिल कौन थे, नागदत्त कौन थे, चंद्रवर्मा कौन थे, समुद्रगुप्त की जो ग्रहण मोक्ष की नीति थी वह क्या थी, ग्रहण मुक्त की नीति का एक श्लोक जो है कालिदास ने रघुवंश में भी कहा है कि गृहीत प्रतिमुक्तस्य चाधरम विजयी नृपः श्रियं महेंद्रनाथस्य जहार नातो मेदिनीम। कई प्रकार के गुप्त का वाकाटक वंश से क्या संबंध था, तो इन सभी चीज़ों के बारे में चंद्रगुप्त द्वितीय का ना का नागवंश संबंधों के बारे में कभी कभी प्रश्न पूछ लिया जाता है। इलाहाबाद प्रशस्ति क्या थी इसके बारे में प्रश्न पूछ लिया जाता है। चंद्रगुप्त द्वितीय ने साकारी की उपाधि क्यों धारण की थी, इन सबों के बारे में हम जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं और एक वीडियो में ज़रूर देने का प्रयास करूंगा महासंग्राम सीरीज। महासंग्राम सीरीज में सारे के सारे अति लघुत्तरीय प्रश्नों को एक ही वीडियो में, इसका मॉडल पेपर जल्द ही आपको दे दूंगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपके सामने पांचवा नंबर प्रश्न। पांचवा नंबर प्रश्न है एज ऑफ हर्ष, मतलब हर्षवर्धन। क्या है एज ऑफ हर्षवर्धन, मतलब कि हर्षवर्धन का समय लिख लीजिएगा, हर्षवर्धन का समय। And rise of Rajput states, मतलब कि राजपूतों राजपूत राज्यों का उदय। राइज मतलब होता है उदय, आप मतलब होता है राज, मतलब क्या की के राजपूत मतलब राजपूत, स्टेटस मतलब क्या होता है उनका उदय, मतलब राज्य, स्टेट्स मतलब क्या होता है राज्य, राज्य का उदय। अगला क्या है पृथ्वी मतलब प्रतिहार, सॉरी अगला क्या लिखा प्रतिहार वंश। तो प्रतिहार वंश के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद में चालुक्य वंश के बारे में, उसके बाद में परमार वंश के बारे में, उसके बाद चौहान वंश के बारे में। तो प्रतिहार, चालुक्य, परमार, चौहान, परमार, चौहान, इन सभी के बारे में भी हम जानकारी ग्रहण करेंगे, ठीक है। तो आप लोग चिंता ना करें। ये पांच नागभट्ट प्रथम, ये सभी सब कौन थे, इन सभी के बारे में आपको नागभट्ट द्वितीय कौन थे, ये सभी के बारे में हम जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है।
और तमाम सारी चीज़ें हैं, वत्सराज, देवराज, कई बातें होंगी जो हम हम और आप डिस्कस करेंगे इसके बारे में। जब चैप्टर वाइज बोर्ड वीडियो आपको प्रोवाइड करवाएंगे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो इकाई पाँच यहाँ पर आपकी समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पर विस्तार से बताएंगे तो शायद आपको कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाएगा, इसलिए मैं अब विस्तार से कोई बातें नहीं बताऊंगा। अब जो है जब मॉडल पेपर चर्चा कर लेंगे तो भी कुछ बातें आपको विस्तार से जानने का मिलेगा। अगला क्या, छठवां इकाई बड़ी छोटी सी इकाई है, छठी इकाई। छठी इकाई देखेंगे क्या लिखा है यहाँ पर, rise of feudalism in India. Feudalism का मतलब होता है सामंतवाद। तो सामंतवाद का भारत में उदय या भारत में सामंतवाद का उदय, ये इकाई छः का पूरा का पूरा नाम है। अब सामंतवाद के बारे में, सामंतवादी व्यवस्था की उत्पत्ति कैसे होती है, सामंत लोग कौन थे, सामंत के मौलिक विचार क्या रहे हैं, साम भारत में सामंतवाद का उदय कैसे हुआ, उसका विकास कैसे हुआ, इन सभी के बारे में हम जानकारी यहाँ पर ग्रहण करेंगे। भूमिदान या ग्राम दान से उत्पन्न जो सामंतवाद है उसको देखेंगे। इसी प्रकार सामंतों के केंद्रीय प्रशासन की नियुक्ति, इन सभी के बारे में चर्चा करेंगे। भारत में सामंत का विकास जो है एक प्रकार से किन किन कारणों से हुआ और किन किन समय में हुआ और सामंतवाद का पतन कैसे हुआ, उसके कारण को समझेंगे। ठीक, और एक प्रकार से तमाम सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे। ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, मतलब एक ही चैप्टर, मतलब दो चैप्टर में आपका वीडियो समाप्त कर देंगे, अगला इकाई समाप्त कर देंगे। अगला है, अगला अगली इकाई आपकी है सातवीं इकाई। सातवीं इकाई जो है क्या लिखा है, कस्टम्स। कस्टम्स का मतलब क्या होता है एक प्रकार से, कस्टम्स माने होता है एक प्रकार से, कस्टम्स माने होता है एक प्रकार से क्या, प्रथाएं वगैरह। तो हिंदुओं की जो क्या प्रथाएं थी इन सभी के बारे में यहाँ पर, सॉरी क्या लिखा है यहाँ पर पूरा, सबसे पहले यहाँ पर पूरा पढ़ना पड़ेगा तब हमको जानकारी मिलेगी। पूरा क्या लिखा है यहाँ पर, कस्टम्स, कस्टम्स माने होता है प्रथाएं, ठीक। और जो है रिचुअल्स माने क्या होता है, रिचुअल्स, रिचुअल्स माने होता है एक प्रकार से धार्मिक संस्कार, संस्कार, ठीक है, या फिर और हाँ धार्मिक संस्कार होता है। रिचुअल्स माने धार्मिक संस्कार होता है और बिलीफ्स माने क्या होता है, आस्था। तो ऑफ हिंदूज़ मतलब कि जो हिंदुओं की आस्था रही, हिंदुओं का एक प्रकार से क्या, हिंदुओं की प्रथाएं, हिंदुओं का जो धार्मिक संस्कार रहा और तथा आस्था। आप सीधे सीधे हिंदी वालों लिखिएगा, हिंदुओं की प्रथाएं, धार्मिक संस्कार तथा आस्था। तो मतलब हिंदुओं की प्रथाएं या हिंदुओं का धर्म संस्कार कैसा है, उनकी आस्था किस किन जो है भगवानों में है, किस प्रकार से है, कुछ प्रथाएं हैं, कुछ धार्मिक विश्वास है हिंदुओं का, उन सभी के बारे में यहाँ पर चर्चा करने का प्रयास करेंगे। तो कई तरीके से इसे पशु बलि जो है, पशु बलि प्रथा हो, चाहे चाहे जादू टोना या तंत्र मंत्र हो, सती प्रथा हो, छुआछूत हो, मूर्ति पूजा हो, असंख्य तीर्थ एवं त्यौहार हो भारत मतलब कि इसमें संस्कारों में आप देखेंगे, संस्कार में संस्कार अपने यहाँ पर सोलह संस्कार होते हैं। संस्कार में से पहला संस्कार कौन सा, गर्भाधान, दूसरा क्या है पुंसवन, तीसरा क्या है सीमांतोन्नयन संस्कार, चौथा का है जातकर्म। ये सोशियोलॉजी के का चैप्टर भी है, ठीक है, संस्कार वगैरह। और पांचवा संस्कार कौन सा होता है? नामकरण संस्कार। छठवां कौन सा होता है? निष्क्रमण। सातवां कौन सा होता है? अन्नप्राशन। अन्नप्राशन मतलब जब जो है अन्न ग्रहण करने लगी। आठवां संस्कार क्या होता है? चूड़ाकरण, मतलब कि एक प्रकार से उसका चूड़ाकरण किया जाए, ठीक है। नौवां क्या है? कर्णभेद संस्कार। और दसवां क्या है? विद्यारंभ संस्कार, ठीक। और ग्यारहवां क्या है? उपनयन संस्कार। पाँच बारहवां क्या है? वेदारंभ संस्कार। तेरहवां क्या है? केशांत। चौदहवां क्या है? समावर्तन। पंद्रहवां क्या है? विवाह। और सोलहवां क्या है? अंत्येष्टि संस्कार। इस प्रकार से संस्कारों के बारे में जो है जानकारी मिलती है। संस्कार क्या होते हैं उसमें हम सीमांतोन्नयन क्या है, निष्क्रमण क्या है, अन्नप्राशन क्या है, चूड़ाकरण क्या है, कर्णभेद क्या है, इन सभी के बारे में एक दिन विस्तार से आपको बता दूंगा कि संस्कार क्या होते हैं, ठीक है। बात ध्यान रखेंगे, ठीक। आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझने का प्रयास करते हैं। अगला चैप्टर आपके सामने प्रस्तुत है मेरे प्यारे दोस्तों। अगला क्या है तो यहाँ पर ये समझेंगे। उसके बाद में क्या है, लास्ट आपका है आठवां नंबर जो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। आठवां क्या है, आठवीं इकाई के अंतर्गत क्या है, जो है एडवेंट ऑफ इस्लाम। एडवेंट माने होता है एक प्रकार से आगमन। एडवेंट माने क्या होता है? आगमन ऑफ इस्लाम। तो इस्लाम का आगमन मतलब जो इस्लाम धर्म है या इस्लाम लोग का जो जो है वहीं पर 1200 आप देखेंगे 725 या फिर 712, 712 ईस्वी से जो है इस्लाम धर्म का एक प्रकार से जो तुर्क वगैरह होंगे वो आना प्रारंभ हो जाएंगे। और मतलब लगभग देखेंगे कि 1206 बजे तक पूर्ण रूप से यहाँ पर एक सल्तनत की स्थापना, दिल्ली सल्तनत की स्थापना 1206 ईस्वी में हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वहाँ तक हमको पढ़ना है, 1206 तक पढ़ना है। और 712 ईस्वी से आप देखेंगे यहाँ पर इस्लाम धर्म का, इस्लाम के लोग आना प्रारंभ हो जाएंगे, अरब देश के निवासी आना प्रारंभ हो जाएंगे। उनमें आगे क्या लिखा हुआ है, इन्वेजन ऑफ, मतलब इन्वेजन माने क्या होता है? आक्रमण। इन्वेजन माने क्या होता है? आक्रमण। इन्वेजन ऑफ महमूद गजनबी, तो महमूद गजनबी का आक्रमण। एंड क्या लिखा हुआ है, मोहम्मद गौरी, तो मोहम्मद गौरी एंड मोहम्मद गजनबी का क्या आक्रमण, कहाँ पर? भारत में। इस्लाम का आगमन यहीं से होता है, महमूद गजनबी और जब मोहम्मद गौरी भारत पर आक्रमण करते हैं यहीं से होता है। खास करके हमको महमूद गजनबी और मोहम्मद गौरी के बारे में जानना, उनके इन्वेजन के बारे में मतलब कि आक्रमण के बारे में हमको समझना है, ठीक। महमूद गजनबी की का भारत पर आक्रमण कई प्रकार से जो है उन्होंने किया था, मतलब उसने किया था, उन्होंने कहना उचित ना होगा क्योंकि लुटेरा था, उन्होंने उसको क्या कहें, उसको इज्जत देने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक। तो यह बात ध्यान रखेंगे आप। तो कई कारण हो सकते हैं आक्रमण क्यों किया, कैसे किया और किन स्थितियों में किया, इन सभी के बारे में हम जानकारी आपको देने का प्रयास करेंगे। प्रश्न क्या पूछा जाता है कि महमूद गजनवी के भारत पर हुए आक्रमणों का वर्णन कीजिए, ऐसे प्रश्न पूछेगा, ठीक। इसी प्रकार से और भी जो है मोहम्मद गौरी के भारत पर आक्रमण करने के जो एक प्रकार से उसका वर्णन कीजिए, ऐसे पूछेगा, कब कब वर्णन किया, किस तरीके से सारी बातें यहाँ पर हमको पढ़नी होंगी, ठीक। ये था एक प्रकार से आपका सिलेबस जो कि हमने हिंदी और अंग्रेजी दोनों में आपको बता दिया, तो चिंता करने की आवश्यकता नहीं। इस, इसीलिए ये एक प्रकार सिलेबस डिस्कशन का मेरा अच्छा सा तरीका यही होगा कि अंग्रेजी में लिखे लिखा सिलेबस को हिंदी में उसको आपको अच्छे तरीके से समझा दिया जाए। और इसी प्रकार से आपका जो है मॉडल पेपर जल्द ही मैं मॉडल जो है Medieval history का दे दूंगा, तो आप सभी लोग तैयार हो जाइए।
जो है मॉडल पेपर के लिए। और जिस जिन लोगों ने सोशियोलॉजी प्राचीन इतिहास का मॉडल पेपर, हिंदी का मॉडल पेपर, सोशियोलॉजी का जो जो है इन सभी का नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। सिलेबस सोशियोलॉजी वगैरह का नहीं देखा, प्राचीन इतिहास का जल्द ही आपके सामने सिलेबस दे दूंगा, तो आपने जो नहीं देखे हैं वो देख लीजिएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से अन्य जो है सब्जेक्ट के भी सिलेबस वगैरह आएंगे, तो आप लोग तैयार हो जाइए फटाफट से, और वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब चैनल को जरूर कर दीजिएगा। ओके, फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी जो है का धन्यवाद। और जो है आप सभी अपना प्यार दुलार इसी प्रकार से बनाए रखें। सभी लोगों को गुड नाइट, सभी लोगों को राम राम। धन्यवाद आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए और बहुत बहुत धन्यवाद मेरे प्यारे दोस्तों के। एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और प्रत्येक व्यक्ति लगभग दस लोगों से सब्सक्राइब चैनल को करवाएंगे और शेयर कर दीजिए मेरे प्यारे दोस्तों के। और गुस्सा मत करिए, ये बार बार जो है आदत पड़ गई है लाइक लाइक और कमेंट बोलने की, तो आप लोग जो चूँकि इसलिए बोलता हूँ जो नए व्यक्ति आते हैं उनके लिए, ठीक है। तो आप जो पुराने लोग हैं वो पहले से मेरी वीडियो लाइक कर देते हैं, उसके लिए उन सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और कमेंट सेक्शन में बातचीत ना किया करो, इससे चैनल पर बहुत नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं, तो इससे इसके लिए आपको इसे माफ़ी चाहेंगे। तो आप लोग इस पर बातचीत बिल्कुल भी ना करें, पढ़ाई करने आते हैं पढ़ाई करें और अपने घर जाएं आसानी से। घर जाने के घर पे बैठ करके पढ़ाई कर रहे हैं आसानी से। चलिए, नए सिलेबस आपके सामने ShuklaStudyPoint के द्वारा यह व्याख्यान समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।